इस मौजू पे पहली वीडियो में हमने फंक्शन के ग्राफ के ज़रिए फंक्शन के ग्राफ के ज़रिए उसके माखूज़ यानी एफ डैश एक्स या derivative का ग्राफ बनाना सीखा था, और शायद आप समझ गए होंगे कि इस वीडियो में हम इसका उलट करेंगे यानी एंटी derivative यानी एंटी करेंगे। हमने ये देखा था कि किसी भी फंक्शन एफ ऑफ एक्स का derivative उसकी ढलान की निशानदेही करता है, और ये रियाजी की अहम तरीन शाखों में से एक शाख कैलकुलस की बुनियाद है। तो अगर आपको ढलान यानी एफ डैश एक्स दी गई हो और उसकी मदद से फंक्शन यानी एफ ऑफ एक्स निकालना हो तो, तो ये anti derivative capital F of x कहलाता है, यानी इस derivative का उलट। पक्की लाइन बना देते हैं। इसे यूं समझ लीजिए कि y अगर कैपिटल एफ ऑफ एक्स है तो इसकी जो ढलान है वो हमारे एफ ऑफ एक्स यानी फंक्शन के बराबर होगी, जो कि यहां पे हमें दिया गया है। तो इसका एंटी derivative निकालते हुए हमें यहां तक पहुंचना है, और चूंकि यहां आप देख सकते हैं कि हमें एफ डैश एक्स नहीं, हमें फंक्शन दिया गया है, और इस फंक्शन का हमें एंटी derivative निकालना है जो कि कैपिटल एफ ऑफ एक्स है। वही करेंगे कि शाना बशाना खाना बखाना चलते हैं। आसान अल्फाज में मेरा मतलब यह है कि आप पिछली वीडियो से अब तक दी गई मालूमात के ज़रिए सवाल खुद हल करने की कोशिश करें ताकि ठीक से समझ में आ सके। पहले खाने यानी पहले टुकड़े को देखिए तो इसमें एक मुसलसल वैल्यू है, एक मुसलसल कद्र है, और वो है वन, एक। मतलब ये कि इसका एंटी derivative कुछ इस किस्म का होना चाहिए जिसमें ढलान मुसलसल एक ही हो, और ऐसी सूरत हाल आप जानते हैं कि ख़त में ही होती है, लिहाजा ये हम ख़त बना लेंगे। अब आपका सवाल ये होगा कि भाई ये वाला ही ख़त क्यों है, ऐसे भी तो ढलान एक है, ढलान ऐसे भी तो हो सकती है, सिर्फ यही वाला क्यों ले रहे हैं? जिसमें मैं ये कहूंगा बात ये आपने बिल्कुल सही पकड़ा और आप गलत नहीं कह रहे, ख़त कोई भी हो ढलान एक होनी चाहिए, जो कि इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है। बल्कि इस ख़त के मुतवाजी या पैरेलल कोई भी ख़त बनाया जा सकता है, क्योंकि हमें और कोई मालूम, ढलान एक रहनी चाहिए, ख़त चाहे कहीं भी हो। तो मैं इसे मिटा देता हूं क्योंकि मैं अपनी ढलान इस ख़त को ले रहा हूं, मेरी मर्जी। अब आ जाएं इस अगले टुकड़े पे। वही बात है कि ये ख़त कहीं भी हो सकता है, बस ढलान यही रहनी चाहिए। एक और बात, इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे क्या सूरत हाल होगी? आप देख सकते हैं कि ये खाली या खोखले दायरे बनाए हुए हैं, यानी ये हमारे ग्राफ में शामिल नहीं है। और हो भी कैसे सकता है जबकि जबकि इन टर्निंग पॉइंट्स पे लातादाद मुमकिन ढलाने हैं। मनफी ढलान है तो क्यों ना मैं इसे, मनफी ढलान है तो क्यों ना मैं इसे, क्या हो गया, मनफी ढलान है तो क्यों ना मैं इसे ऐसे बना लूं। ये थोड़ा, ये आएगा तकरीबन यहाँ। आप एतराज़ ना करें तो मैं इसको जूम इन करके ज़रा मैं छोटा कर दूँ। ये लें जितना मुझसे हो सका। आप बात समझ गए हैं। तो ये आपने देखा कि यहाँ इस टुकड़े में भी सूरत हाल ऐसी थी, मगर ढलान की कदर एक तो अलग है और मनफी है, लिहाजा ये ख़त नीचे की तरफ है ऐसे। और वही बात कि ये ख़त यहाँ भी हो सकता था, यूं भी हो सकता था, यूं भी हो सकता था, यूं नहीं होगा क्योंकि रेंज में हमारी नहीं है, तकरीबन ऐसे। मतलब इसके मुतवाजी या पैरेलल कहीं पे भी हो सकता है, बस ढलान यही रहनी चाहिए। अब आ जाएं तीसरे टुकड़े पे, जो कि हमारा सबसे बड़ा टुकड़ा है और सबसे दिलचस्प भी। यहां आप देख सकते हैं कि ग्राफ बड़ी वैल्यू यानी मुस्बत दो से छोटी वैल्यू यानी मनफी दो तक जा रहा है। मुस्बत दो से मनफी दो की समत और बीच में सिफर से भी ये गुजर रहा है, ये आपका सिफर है। अब याद रखिए कि ये फंक्शन की ढलान का ग्राफ है और इसका मतलब ये है कि ज्यादा ढलान से शुरू होकर ढलान घटती रहती है हत्ता कि सिफर हो जाए। इस पॉइंट पे ढलान का रुख बदलता है और हमारा ग्राफ मनफी समत में बढ़ने लगता है। मिसाल के तौर पे अगर ये रफ्तार बमुकाबला वक्त का यानी वेलोसिटी वर्सेस टाइम का ग्राफ होता तो यूं समझिए कि जैसे आपने एक गेंद हवा में सीधी उछाली है और ये पॉजिटिव वेलोसिटी है आपकी, तो ये जो इसकी मुस्बत रफ्तार है, मुस्बत रफ्तार कम हो हो के सिफर हो जाती है। उसके बाद फिर गेंद नीचे की समत में चलना शुरू होती है और वापस आपके हाथ में आती है, और जब वापस आपके हाथ में आती है तो इसकी कदर भी बराबर होती है। ये बात आपको साकिब भाई काइनेमेटिक्स में बहुत खूबसूरती से सिखाएंगे, आप जाकर देखें तो सही। अरे यही अपने Khan Academy वाले साकिब भाई जो physics पढ़ाते हैं भाई। तो चलें जी, यहाँ भी एक लाइन बना देते हैं नुक्तादार, ताकि हमें ढलान का थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो सके। तो आपने ज़्यादा ढलान से शुरू किया, ढलान कम होती गई, होती गई, होती गई, होती गई, हो हो के सिफर हो गई। रुख बदला और ढलान कम होती गई, होती गई, होती गई और बिल्कुल आखिर में बहुत ही तेज़ी से कम होती गई। या तो कम होती गई या ये कह लीजिए कि मनफी समत में बढ़ती चली गई, एक ही बात है। और यहाँ भी थोड़ी यही सूरत हाल है कि ये पॉइंट यहाँ शामिल नहीं है। अच्छा, अब आ जाएं चौथे टुकड़े पर। यहाँ ढलान सिफर है, यानी अगर ढलान को देखा जाए y का बदलाव या तब्दीली बटा x में तब्दीली। ढलान सिफर होने का मतलब यह है कि डेल्टा y सिफर है, यानी सिर्फ x बढ़ रहा है, y सिफर है, यानी ये आपका ग्राफ सीधी लाइन बनेगा यहाँ। तो ये एक उफकी लाइन है जिसमें x तो बदलता है पर y नहीं बदलता। और फिर वही बात कि यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, ऊपर नीचे, मगर ये खत बहरहाल उफकी रहेगा जिसमें डेल्टा y सिफर होगा। अच्छा, अब हो सकता है कि आपने जो ग्राफ बनाया हो वो ऊपर या नीचे हो। मिसाल के तौर पे कुछ इस टाइप की सूरत हाल, यहाँ पे सर्कल, यहाँ पे सर्कल, यूं कर लीजिए, यूं कर लीजिए, या शायद ऊपर आपने बना दिया हो, रफ सा बन रहा है। तो ध्यान रहे कि आप गलत नहीं हैं, बस ये ध्यान रहे कि अगर आपको इससे ज़्यादा मालूमात दी गई हों तो उसके हिसाब से आपका ग्राफ ऊपर या नीचे बनेगा, लेकिन चूंकि हमें यहाँ नहीं दी गई है तो हम यहाँ वीडियो रोकते हैं और आगे बढ़ते हैं।